भाई ये mutual fund companies हमारा पैसा free में क्यों manage करती है? भाई कोई free में नहीं करता तेरा पैसा manage जब तू mutual fund में invest करता है तो तुझे एक expense ratio देना पड़ता है जो उस mutual fund company का profit होता है ओ, so जो भी amount में invest करता हो उसमें से expense ratio कट हो जाता है तो 100 रुपीज का 1% होता है 1 रुपी और इस एक रुपे को divide किया जाता है 365 से और जो amount निकलता है वो आज के दिन का तेरा expense ratio है and for example, let's assume 6 महने बाद तेरा 100 रुपीज appreciate होके 120 हो गया तो उस दिन के 120 रुपीज का 1% निकाला जाएगा और उस 1% को divide किया जाएगा 365 से और जो amount आएगा वो उस दिन का तेरा expense ratio होगा जो उस दिन cut किया जाएगा तेरे investment amounts है